अस्सलाम दोस्तों, आप देख रहे हैं Khalid Technical चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं smartphone के बारे में। ये है redmi का 13c। रिसेंटली ये pakistan के अंदर लॉन्च कर दिया गया था और इसकी जो प्राइस है वो रखी गई थी चौंतीस हज़ार रुपया। चौंतीस हज़ार रुपया इसकी छः एक सौ अट्ठाईस वाले की प्राइस थी। चार एक सौ अट्ठाईस वाले की जो प्राइस थी वो तीस हज़ार रुपया था। और ये जो smartphone है डिज़ाइन वाइज बहुत ही कमाल का smartphone है, आप देख सकते हैं डिज़ाइन इसका बहुत खूबसूरत है। लेकिन आज हम टेस्ट करने वाले हैं कैमरास। जी आप देख सकते हैं बैक की तरफ दो आंखें बनाई गई जिसके अंदर तीन कैमराज लगाई गई हैं और फ्रंट की तरफ एक ड्यू ड्रॉप नोच के अंदर camera है। ये चारों कैमराज को हम टेस्ट आउट करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसका रिजल्ट कैसा निकल के आता है वीडियोग्राफी में, फोटोग्राफी के अंदर क्या ये smartphone अच्छा परफॉर्म करता है या नहीं। और अपना ऑनेस्ट ओपिनियन आपको दूंगा कि smartphone जो है आपको camera वाइज अच्छा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और camera वाइज ये कैसा परफॉर्म करता है। वीडियो को स्टार्ट करते हुए जान लेते हैं मुकम्मल डिटेल से। दोस्तों smartphone के camera स्पेक्स कुछ आपको बता दूं। इस smartphone की बैक की तरफ 50 मेगापिक्सल का एक main sensor है और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो जो डेप्थ का भी काम करता है और 0.8 मेगापिक्सल का एक ऑक्सिलरी सेंसर है। और यहाँ दोस्तों फ्रंट साइड पे 8 मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई है ड्यू ड्रॉप नोच के अंदर। बैक साइड के अंदर जो camera बम्प है ना वो ब्लैक काफ़ी सिंपल सा, काफ़ी यूनिक सा बनाया गया है बॉक्सी डिज़ाइन के अंदर। 50 मेगापिक्सल की ब्रांडिंग भी है, एआई camera मेंशन है। यहाँ दोस्तों ऊपर की तरफ फ्लैश भी आपको देखने को मिलता है जो कि मेरे ख्याल सिंगल एलईडी फ्लैश है और फ्रंट की तरफ कोई फ्लैश नहीं है। फ्रंट की तरफ आपको सिंगल जो है वो camera देखने को मिलता है। जो camera ऐप है उसका जो इंटरफेस है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, आप देख सकते हैं। जो camera ऐप है उसका इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। फोटो मोड है, वीडियो मोड है, पोर्ट्रेट है और पोर्ट्रेट स्लाइडर की फैसिलिटी अवेलेबल है। बैक और फ्रंट से पोर्ट्रेट स्लाइडर आप ले सकते हैं। अगर दोस्तों इसके camera रिजल्ट की बात करें, कुछ camera रिजल्ट मैं आपके साथ शो कर रहा हूँ। दोस्तों इसके camera रिजल्ट जो है वो थोड़े आप कह सकते हैं इसके रंगों में थोड़ी वाइब्रेंस की कमी थी, बाकी इसका camera रिजल्ट काफ़ी अच्छा था। लो लाइट को छोड़ के भी ये नॉर्मल लाइटिंग के अंदर भी काफ़ी जगह पे स्ट्रगल करता है। जैसे कि ज़्यादा अगर बहुत ज़्यादा लाइट आ गई है तो वहाँ भी इसका एक्सपोजर जो लेवल है वो स्ट्रगल करेगा और जहाँ कम लाइट है वहाँ भी ये थोड़ा स्ट्रगल करेगा। कंट्रास्ट लेवल ज़्यादा होने की वजह से फ़ोटो थोड़ी फीकी फीकी लगती है और कलर्स जो हैं वो ज़्यादा आप कह सकते हैं कि रिच रिच कलर्स नहीं आते हैं। स्किन टोन्स को ठीक ठाक मैनेज करता है, आसमान वगैरह बाकी चीज़ों को सही मैनेज करता है। इसके कलर्स जो है वो काफ़ी अच्छे मेंटेन नहीं करता है। अगर पोर्ट्रेट की बात करें, पोर्ट्रेट काफ़ी अच्छा कर रहा था, एज टू एज डिटेक्शन थी पोर्ट्रेट के अंदर जो है ये बिल्कुल भी स्ट्रगल नहीं कर रहा था, ये अच्छी बात है। लेकिन आपको पता है redmi के कलर्स थोड़े से डे लाइट के अंदर थोड़े फीके फीके हो जाते हैं। बाकी ओवरऑल एक नॉर्मल अगर कैमरे के लिहाज से देखा जाए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसका camera है, कोई वीडियोग्राफी के लिए या फोटोग्राफी के लिए स्पेसिफिकली आप इसे बाय कर सकते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। बेसिकली जो smartphone है ना ये डिज़ाइन सेंट्रिक smartphone था, इसके अंदर परफॉर्मेंस और डिज़ाइन को मद्देनज़र रखा गया था और ये कोशिश की गई थी तीस हज़ार के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड की जाए। जैसे कि आपको पता है कि ये छः एक सौ अट्ठाईस के वेरिएंट के साथ आता है। वैसे वो अलहदा बात है, ये मार्केट के अंदर ब्लैक भी हो रहा था, दो तीन हज़ार रुपये ऊपर मिल रहा था। लेकिन आप कह सकते हैं कि ये smartphone अगर आप इस रेंज के अंदर लेते हैं तो कैमरे के लिए आप इसे बाय ना करें, क्योंकि camera इसका कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। कैमरे के अंदर कोई अच्छे स्पेक्स इन्होंने इंक्लूड नहीं किए हैं, लेकिन camera नॉर्मल यूज़ के लिए अब देखा जाए कि एक smartphone है, उसके अंदर आपको छः सौ अट्ठाईस की रैम मिल रही है, आपको स्टोरेज अच्छी मिल रही है, उसके अंदर अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है, अच्छा डिस्प्ले मिल रहा है। इसके, इसके अंदर सेवन ट्वेंटी पे डिस्प्ले है जो कि नाइन्टी हर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है और डिस्प्ले भी अच्छा है, तो ओवरऑल डिज़ाइन भी अच्छा है। तो अगर आप समझें कि ऐसा smartphone जो कि आपको परफॉर्मेंस भी दे और आपको डिज़ाइन भी अच्छा दे, ओवरऑल सारी चीज़ें अच्छी दे, इस smartphone के अंदर camera का थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ है, camera आपको थोड़ा हल्का देखने को मिलता है, इसका रिजल्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। इसके जो camera samples हैं मुझे कुछ खास पसंद नहीं आए हैं। बाकी इसकी फ़ोटोज़ जो है अच्छी लाइटिंग के अंदर अगर आप अच्छे फोटोग्राफर हैं तो आपको कुछ अच्छे रिजल्ट भी मिल सकते हैं, लेकिन नेचुरल लाइट के अंदर अगर आप आउटडोर पिक्चर्स क्लिक करते हैं तो आपको एवरेज रिजल्ट देखने को मिलता है। आपके सामने स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा हूँ। इसी तरह मैं एक वीडियो यहाँ स्टूडियो के अंदर भी बना रहा हूँ, camera से यहाँ स्विच करूँगा, आपको अंदाज़ा होगा कि कैसी आपको वीडियो क्वालिटी देखने को मिल रही है। फ्रंट camera का रिजल्ट है जहाँ ten eighty P thirty F की रिकॉर्डिंग हो सकती है, आप देख सकते हैं इस तरह कुछ आपको रिजल्ट जो है वो देखने को मिल रहा है।
तो ये जो सैंपल है मैं बैक की तरफ से ले रहा हूँ, आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ये जो camera अभी मैं स्विच करता हूँ कैमरे से मोबाइल के ऊपर, तो अब मोबाइल की आपको आवाज़ भी मोबाइल की आ रही है, मोबाइल की ही वीडियो रिजल्ट आ रहा है, तो आपको अंदाज़ा हो रहा होगा इसके आवाज़ की रिकॉर्डिंग कैसी है और वीडियो का रिजल्ट कैसा है। थोड़ा smartphone हिलता है क्योंकि इसके अंदर इमेज स्टेबलाइजेशन इस तरह कोई चीज़ नहीं है, बाकी वीडियो रिकॉर्डिंग ठीक ठाक ten eighty P thirty F P S पे कर लेता है।
और दोस्तों अगर हम बात करें बैक की तरफ तीन सेंसर की वर्किंग की, main sensor जो 50 मेगापिक्सल है वो तो काम कर रहा है, लेकिन इसके अंदर जो दो सेंसर है ये सिर्फ आप कह सकते हैं सेंसिंग के लिए हैं, यहाँ कोई इनका स्पेशल काम नहीं है, या अल्ट्रा वाइड या टेलीफोटो लेंस नहीं है, इनका कोई स्पेशल काम नहीं है। ये वैसे लेंस दिए गए हैं जिसके अंदर ये सेंस करेंगे लाइट को और बाकी चीज़ों को और फिर इस तरह का रिजल्ट आपको प्रोवाइड करेंगे। लेकिन फिलहाल जो आपको है नॉर्मल किस्म का रिजल्ट smartphone के अंदर देखने को मिलता है, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट नहीं है। तो इस smartphone को camera के लिए अगर आप मेरे से पूछें तो आप कंसिडर ना ही करें तो बेहतर हो जाएगा। camera के लिए आप कोई किट फ़ोन या उस रेंज के अंदर जा सकते हैं। अगर आप एक अच्छा फ़ोन देख रहे हैं नॉर्मल यूज़ के लिए और आप कहते हैं कि यार उसके स्पेसिफिकेशन अच्छी हो, camera बस नॉर्मल जो तस्वीरें वस्वीरें हमने खींचनी, तस्वीरें खींचनी, नॉर्मल लाइफ में जो होता है वही खींचनी, हमने कोई स्पेशल फोटोग्राफर नहीं बनना है, तो फिर आप ये smartphone कंसिडर कर सकते हैं। वैसे इस रेंज के अंदर काफ़ी अच्छी स्पेक्स ये smartphone प्रोवाइड करता है। इस रेंज के अंदर ये वाहिद ऐसा smartphone है जो अच्छे प्रोसेसर के साथ अच्छा रैम कॉम्बिनेशन देता है, तो इस चीज़ को भी आप कंसिडर कीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था, फिर मैं वीडियो के साथ, अल्लाह हाफिज़।